Hello everyone, welcome to Ulta Design. My name is Sunny और आज आपके लिए लेकर आया हूँ बहुत इंटरेस्टिंग क्लास। आज की क्लास के अंदर मैं आपको मॉड्यूल बॉक्स के बारे में बताने वाला हूँ, इलेक्ट्रिकल मॉड्यूल बॉक्स के बारे में। आ, इसमें इलेक्ट्रिकल मॉड्यूल बॉक्स के क्या साइज़ होते हैं, कैसे मॉड्यूल को पता लगाते हैं, ठीक है, कौन-कौन से मॉड्यूल इसके अंदर आते हैं, इन सभी के बारे में मैं डिस्कस करूँगा एक एक करके। तो चलिए फिर क्लास को स्टार्ट करते हैं। This class is very important for designer, क्योंकि जब आप इलेक्ट्रिकल ड्राइंग बनाते हैं तो आपको पता होना चाहिए कि कौन-कौन से मॉड्यूल के बॉक्स आते हैं, उसके अकॉर्डिंग ही आप प्लान कर सकते हैं रूम के अंदर या किचन के अंदर। Let suppose कि आपको किचन का अप्लायंसेज के ऑन ऑफ के स्विच प्लान करने हैं या लाइटिंग के इसमें स्विच प्लान करने हैं, तो आपको पता होना चाहिए कि किस किस साइज़ के मॉड्यूल बॉक्स आते हैं, तो उसके अकॉर्डिंगली आप उसको प्लान कर सकते हैं, ठीक है। तो बेसिकली अगर हम बात करें इलेक्ट्रिकल मॉड्यूल बॉक्स की, तो इसके तीन मेन कंपोनेंट होते हैं। एक modular box जो मेटल का होता है, सेकंड Switch Plate जो उस मेटल बॉक्स के ऊपर लगता है, थर्ड होते हैं हमारे जो Switch Plate के अंदर लगेंगे, वो सॉकेट भी हो सकते हैं, स्विचेस भी हो सकते हैं, रेगुलेटर भी हो सकते हैं, वो कुछ भी हो सकते हैं। तो तीन मेन कंपोनेंट होते हैं इसके, ठीक है। अब एक एक करके सबको समझते हैं, ठीक है। तो सबसे पहले हम लोग बात करते हैं modular metal box के बारे में। ये modular box मेटल का होता है, जनरली ये जी आई गैल्वनाइज आयरन के अंदर आता है या फिर एस एस में कुछ कंपनियां देती हैं, नॉरिसेस इसको स्टेनलेस स्टील के अंदर एस एस के अंदर देता है, ठीक है। तो एक बार मैं स्क्रीन पे आपको लेके चलता हूँ ताकि मैं आपको बेटर समझा पाऊँ। अब आपकी स्क्रीन पे modular metal box का चार्ट ओपन हो गया है। पहला कॉलम है सीरियल नंबर, दूसरा है मॉड्यूल नंबर, तीसरा है बॉक्स साइज़ इंचेस में। इसमें आप मान के चलिए कि दस से पंद्रह एम एम का डिफरेंस हो सकता है। ये इंचेस में इसलिए लिखे हैं ताकि आपको ईजिली याद हो जाए। और चौथा कॉलम है इसमें, फोर्थ कॉलम है हमारा सॉकेट या स्विच का बोल सकते हैं। तो स्विच को मैंने डिनोट किया है एस डब्ल्यू से यहाँ पे और सॉकेट को एस के से। बात करें मॉड्यूल वन की, तो मॉड्यूल वन का बॉक्स साइज़ होता है three inch by three inch. इसमें आप एक स्विच लगा सकते हैं। मॉड्यूल टू, मॉड्यूल टू का बॉक्स साइज़ भी three inch by three inch होता है और इसमें आप दो स्विच या एक सॉकेट लगा सकते हैं। इंपॉर्टेंट बात यह है कि मॉड्यूल वन और मॉड्यूल टू का जो बॉक्स साइज़ है वो सेम है, three inch by three inch, three inch by three inch. इसमें डिफरेंस क्या होता है, प्लेट के अंदर जो इसमें प्लेट लगती है, Switch Plate लगती है, उसमें जो मॉड्यूल वन है उसमें मॉड्यूल वन वाला प्लेट लगता है, मॉड्यूल टू के अंदर मॉड्यूल टू वाला Switch Plate लगता है, ठीक है। अब बात करते हैं मॉड्यूल थ्री का। मॉड्यूल थ्री का बॉक्स का साइज़ है four inch by three inch, ठीक है। तो ये थ्री मॉड्यूल है, आप एक स्विच हमारा सिंगल मॉड्यूल का हुआ तो तीन स्विच लगा सकते हैं। ये सॉकेट जो हमारा टू मॉड्यूल का है तो आप एक सॉकेट और एक स्विच भी लगा सकते हैं, ठीक है।
अब बात करते हैं मॉड्यूल फोर का। तो मॉड्यूल फोर का साइज़ है फाइव इंच बाई थ्री इंच का, मेटल बॉक्स का जो साइज़ है। इसमें आप चाहें तो दो सॉकेट लगा सकते हैं, ठीक है, या फिर एक सॉकेट दो स्विच कर सकते हैं या चार स्विच कर सकते हैं। दो सॉकेट क्यों? क्योंकि एक सॉकेट दो मॉड्यूल का होता है तो दो सॉकेट चार मॉड्यूल के हो गए, ठीक है। एक दूसरा ऑप्शन क्या कर सकते हैं हम, एक सॉकेट या दो स्विच। तो एक सॉकेट कितने मॉड्यूल का हुआ? एक सॉकेट हो गया अपना दो मॉड्यूल का, ठीक है, और दो स्विच हो गए एक एक मॉड्यूल के, तो कितना जगह लिया इसने? फोर मॉड्यूल का। सिमिलरली आप फोर स्विच लगा सकते हैं फोर मॉड्यूल के, फोर मॉड्यूल हो गए एक एक मॉड्यूल के, ठीक है। बात करें मॉड्यूल सिक्स का, तो इसका साइज़ है एट इंच बाई थ्री इंच का, जो इसका मेटल बॉक्स का साइज़ है। इसमें आप सिक्स स्विच लगा सकते हैं या थ्री सॉकेट लगा सकते हैं। मॉड्यूल एट, मॉड्यूल एट में दो ऑप्शन आते हैं आपका, रेक्टेंगल जिसको मैंने आर लिखा है और स्क्वायर जिसको मैंने यहाँ पे एस लिखा है। तो जो रेक्टेंगल वाला जो उसका मेटल बॉक्स साइज़ होता है वो होता है nine inch by three inch. इसमें भी आप डिफरेंट कॉम्बिनेशन बना सकते हैं, जैसा कि आपको पता चल गया कि इसमें सॉकेट आपका दो मॉड्यूल का रहता है और स्विच आपका वन मॉड्यूल का रहता है नॉर्मल वाला, ठीक है। मॉड्यूल एट एस जो स्क्वायर वाला है वो five inch by five inch का रहता है, उसमें भी आप कॉम्बिनेशन अपने हिसाब से कर सकते हैं। Module twelve eight inch by six inch का, मॉड्यूल सिक्सटीन हो गया नाइन इंच बाई सिक्स इंच का, module eighteen eight inch by eight inch, इसमें भी आप अलग अलग कॉम्बिनेशन बना सकते हैं। मैंने तो यहाँ पे अभी स्विच और सॉकेट को लेके कॉम्बिनेशन बनाया है, और भी चीज़ें आती हैं आप उनको लेके कॉम्बिनेशन बना सकते हैं। जैसे कि एग्जांपल की बात करें तो एक रेगुलेटर होता है, रेगुलेटर फोर स्टेप का आता है और फाइव स्टेप का आता है। जो फोर स्टेप का होता है वो सिंगल मॉड्यूल का रहता है, वन मॉड्यूल का रहता है, और जो फाइव स्टेप का रेगुलेटर आता है वो टू मॉड्यूल का रहता है। इसमें टेलीफोन के सॉकेट्स आते हैं और भी बहुत सारी चीज़ें आती हैं, उसके साथ आप कॉम्बिनेशन इसमें कर सकते हैं। modular प्लेट और modular स्विच को समझाने के लिए मैंने एक एनिमेशन क्रिएट किया है ताकि आप थोड़ा और बेटर से समझा पाऊँ मैं, तो उसके लिए मैं एक बार एनिमेशन को प्ले कर देता हूँ। तो आप स्क्रीन पे देखेंगे जो आपका लेफ्ट हैंड साइड पे टॉप पर है वो टू मॉड्यूल का बॉक्स है, और बॉटम में जो देखेंगे लेफ्ट हैंड साइड पे वो भी टू मॉड्यूल का बॉक्स है। राइट हैंड साइड पे फोर मॉड्यूल का बॉक्स है और राइट हैंड साइड पे बॉटम की साइड में देखेंगे वहाँ पे भी फोर मॉड्यूल का बॉक्स है, ठीक है। कैसे पता चल रहा है? आप सबसे पहले देखिए टू मॉड्यूल बॉक्स में, तो आप ऊपर देखेंगे तो यहाँ पे आपको दो ऐसे स्पेस दिखाई देंगे जहाँ पे आप स्विच को इंसर्ट कर सकते हैं, ठीक है। और अगर आप बात करें फोर मॉड्यूल बॉक्स के अंदर तो आप देखेंगे फोर ऐसे स्लॉट देखेंगे जहाँ पे आप स्विच को इंसर्ट कर सकते हैं, ठीक है। तो बहुत ईजी से आप इसको पहचान सकते हैं देख के, ठीक है। तो देखेंगे टू मॉड्यूल बॉक्स के अंदर किस तरीके से मैंने स्विच को लगाया है, इस तरीके से फंसता है। ऐसे ही दूसरा स्विच इसके अंदर लगाया टू मॉड्यूल बॉक्स के अंदर। ये देखिए लॉक जो था वो लॉकिंग पोजीशन पे एग्जैक्ट आके फिट होता है, ठीक है। अब सेकंड ऑप्शन के अंदर आप देखिए कि इसमें जो टू मॉड्यूल का सॉकेट आता है जो थ्री पिन का है वो इसमें किस तरीके से सेट होता है। अब फोर मॉड्यूल बॉक्स के अंदर हम यहाँ पर एक हमने सॉकेट लगाया, ये एक और सॉकेट लगा दिया, तो फोर मॉड्यूल के अंदर हमने दो सॉकेट लगा दिए जो दो दो मॉड्यूल के थे, टू टू मॉड्यूल के थे। फोर मॉड्यूल बॉक्स के अंदर आप ये भी कर सकते हैं, एक टू मॉड्यूल का सॉकेट लगा दिया आपने, ठीक है, एक वन मॉड्यूल का अपना स्विच हो गया और दूसरा भी स्विच हो गया वन मॉड्यूल का। इस तरीके से आप अलग अलग कॉम्बिनेशन बना के सेट कर सकते हैं। अब बात करते हैं स्विच प्लेट्स की। तो मार्केट के अंदर बहुत सारी स्विच प्लेट्स आती हैं अलग अलग कंपनी की और अलग अलग फिनिशेज़ में आती हैं। आपको ग्लास में चाहिए ग्लास फिनिश में मिल जाएगा, आपको वुडन फिनिश में चाहिए वुडन फिनिश में मिल जाएगा, पीवीसी के अंदर आता ही है, प्लास्टिक के अंदर और भी बहुत सारी फिनिशेज़ आती हैं और डिफरेंट डिफरेंट कलर के अंदर मिल जाएगा, डिफरेंट डिफरेंट डिज़ाइन के अंदर मिल जाएगा। आपको कॉर्नर राउंड चाहिए, कॉर्नर रेक्टेंगल चाहिए, तो अलग अलग डिज़ाइन के सब Switch Plate अवेलेबल हैं। बात करें अब स्विचेस की, तो स्विचेस के अंदर क्या है कि स्विचेस में भी कई सारे वैरायटीज़ अवेलेबल हैं मार्केट के अंदर। जैसे कि अगर आपको जो एक तो रेगुलर स्विच आता है, इसमें एक वाइड आता है, थोड़ा वाइड रहता है डिज़ाइन में, स्लीक आता है बिल्कुल एक जो मेटल क्रोम फिनिश जैसा रहता है, और फोर्थ आता है फ्लैट वाला। आजकल फ्लैट भी काफ़ी ट्रेंड में चल रहा है। फ्लैट में क्या रहता है कि जब ये क्लोज पोजीशन में रहता है तो ये बिल्कुल फ्लैट हो जाता है, यानी ऐसा लगता है कि बिल्कुल स्लीक है, मतलब कुछ है ही नहीं, फ्लश हो गया। और जब आप इसको ऑन करते हैं तब ये स्विच का पोजीशन ऊपर आ जाता है, बाकी क्लोज पोजीशन के अंदर कैसा रहता है, फ्लश हो जाता है बिल्कुल। तो ये भी आजकल स्विच काफ़ी चल रहा है, ये आपको नॉरिशस में मिल जाएगा और भी कई काफ़ी सारे ब्रांड हैं उसके अंदर भी मिलते हैं ये, ठीक है। अब बात करते हैं क्या क्या चीज़ें इंपॉर्टेंट रहती हैं कभी भी सिलेक्शन करते वक्त स्विचेस की, ठीक है ना। अगर बात करें Switch Plate की, तो जब भी Switch Plate को सिलेक्ट करें तो ध्यान रखें वो एक ड्यूरेबल हो। कई बार होता है सॉकेट, सॉकेट से जब आप प्लग निकालते हैं वो इतना ड्यूरेबल नहीं रहता कि उसके बाद Switch Plate भी बाहर आ जाता है। तो Switch Plate अच्छी क्वालिटी का हो अपना। पहला पॉइंट रहेगा या कंपेटेबिलिटी, तो ये किसी के साथ भी कंपेटेबल हो, ठीक है, ईजिली आप चेंज कर सकें, कोई भी कंपनी का लगा सकें इसके अंदर Switch Plate के अंदर, ठीक है। सेकंड, आप ट्राई करें हमेशा वाइट कलर के साथ जाएँ, इससे क्या होगा आप कभी भी फ्यूचर में चेंज करना है तो ईजिली चेंज कर पाएंगे, क्योंकि वाइट कलर ईजिली अवेलेबल रहता है हर कंपनी के अंदर। और दूसरा कलर का लेते हैं तो कंपनी कई बार डिसकंटिन्यू कर देती है कलर वाले स्विच पैनल को, ठीक है। तीसरी चीज़, जो आप पावर का सॉकेट रहता है, ठीक है, इसको हमेशा वो वाला लें जिसमें पीछे चीनी मिट्टी का होता है। रीज़न क्या रहता है, जो प्लास्टिक वाले होते हैं उसमें फायर जल्दी से कैच कर लेता है वो, ठीक है। तो चीनी मिट्टी का लिए जो पावर का सॉकेट रहता है अपना, थर्ड, शटर वाले लें। जो पावर सॉकेट वगैरह या सॉकेट जो भी हैं वो शटर वाले आते हैं। शटर वाले भी दो तरीके के, तीन तरीके के आते हैं। एक तो विदाउट शटर आता है, दूसरा आता है शटर आप पेन से ओपन करेंगे या टेस्टर डाल के ओपन करेंगे तब उसका शटर ओपन होता है। थर्ड, अब जो आ रहे हैं उसमें आप डायरेक्ट सॉकेट लगाएंगे तो शटर ओपन करने के लिए आपको टेस्टर की ज़रूरत नहीं पड़ती है। तो मैं रिकमेंड करूँगा आप उसी को लें जिसमें आपको पेंसिल या कुछ ना लगाना पड़े शटर को ओपन करने के लिए। जो मार्केट में हम लोग स्विच परचेज़ करें उसको ध्यान रखें कि ऑन ऑफ करते वक्त उसमें नॉइस ना हो, ठीक है, एक चीज़ ये इंपॉर्टेंट रहता है। दूसरा रेगुलेटर, रेगुलेटर जो भी आप फ़ैन के लिए रेगुलेटर लेंगे वो हमेशा बेस्ट क्वालिटी का ही लें। रीज़न क्या रहता है कि आ, ये सबसे ज़्यादा यूज़ हो रहा होता है, ये मैकेनिकल इलेक्ट्रॉनिक पार्ट हो गया। अगर बात करें कौन कौन सी अच्छी कंपनी है स्विचेस के अंदर, तो हम कह सकते हैं कि नॉरिसिस है, लीग्रेंट है, गोल्ड मेडल है, आपका एंकर बाय पैनासोनिक हो गया, और हैवल्स हो गया, विप्रो हो गया, ठीक है। तो ऐसे ही काफ़ी सारी अच्छी अच्छी कंपनी है इसके अंदर जिनके आप प्रोडक्ट यूज़ कर सकते हैं, ठीक है। अगर आज की वीडियो आपको बहुत अच्छी लगी है तो लाइक करें और शेयर करें अपने दोस्तों के साथ और सब्सक्राइब करें। बेल आइकन पे क्लिक करके रखें ताकि नोटिफिकेशन आपको जल्दी से मिले और बने रहिए मेरे चैनल के साथ। फिर मिलेंगे अगली वीडियो के अंदर। Bye bye, take care, have a nice day.